मेरे गुरु ने मुझे कई साल पहले सिखाया था बेटा याद रखना विज्ञान वो शिव है जिसको हम जान चुके हैं और शिव वो विज्ञान है जो अभी जानना बाकी है विज्ञान बहुत छोटा सा अंच है उशिव शिवा का जिसको मनुष्य जान चुका है और शिव शिव शिवा बहुत बहुत सारा विज्ञान है जो अभी भाकी है जिसको अभी हमें अन्रेवल करना है सहस्त्रार की हजार पंखडियां है हर पीड़ी को एक पंखड़ी खोलनी होगी और फिर कहीं किसी दिन जब सस्त्रार का हजार पंक्डियों वाला कमल खुल जाएगा तब तुम सोचो ये प्रक्रती ये प्रत्वी ये मनुश्य प्रजाती कैसी दिखाई पड़ेगी जब एक बार फिर वो ग्यान हमारे बीच होगा और ये मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ अब अपनी सोच को बदलो अब आपको ये नहीं सोचना कि 30 साल में क्या होगा 40 साल में क्या होगा अब सोचना शुरू करो कि 400 साल में क्या होगा 500 साल में क्या होगा जो सोसाइटी पीडियों के लिए सोच सकती है वो ही सुसाइटी सफल होती है